नमस्कार और एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Manthan classes chem. Manthan classes chem में हम प्रतिदिन आपको नई वीडियो लेकर आ रहे हैं और आपको बेहतर से बेहतर जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। आपको मेरे बनाए हुए सारे वीडियो पसंद आ रहे होंगे। इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं अगली वीडियो में जो आपकी periodic table है उसका इतिहास बताऊंगा, यानी periodic table की कैसे शुरुआत हुई, उसका प्रारंभ कैसे हुआ। तो आज उसी के कुछ जो पॉइंट हैं जो कि मैं बहुत ही शॉर्ट में बताने का प्रयास करूंगा, लेकिन फिर भी मैंने ये प्रयास किया है कि आज की इस वीडियो में periodic table के छोटे छोटे जितने भी प्रश्न बनते हैं उन सभी प्रश्नों का इसमें समावेश किया है और आपके मन में जितने भी जो periodic table के संदर्भ में जितनी भी समस्याएं, जो भी उलझनें जो प्रकट होती हैं, उनका निश्चित ही समाधान होगा। तो शुरू करते हैं हम अपना वीडियो। देखते हैं जो हमारी periodic table है यानी historical development of periodic table. तो देखेंगे, सबसे पहले हम बात करें सन 1800 की बात करें तो सन 1800 में केवल 31 यानी 31 एलिमेंट हमें पता था और 1829 में 40 तत्वों की डिस्कवरी हो गई और 1865 में लगभग 63 एलिमेंट हमारे जो हैं इनकी डिस्कवरी हुई। और अभी हम प्रेजेंट की बात करें तो प्रेजेंट में लगभग 118 एलिमेंट हैं, उनकी डिस्कवरी हो चुकी है और 4 जो एलिमेंट हैं उनको भी अभी डिस्कवर कर लिया है, लेकिन अभी उनको periodic table में कोई स्थान नहीं मिला है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं इस periodic table के बारे में कि periodic table कहते किसे हैं। तो periodic table के लिए जो हमारे जितने भी एलिमेंट हैं उनको एक निश्चित क्रम में अरेंज करना क्या कहलाता है, वो हमारी periodic table कहलाती है। यानी elements को, तत्वों को एक निश्चित क्रम में यानी उनके केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित करना हमारा periodic table कहलाता है। तो periodic table के बारे में सबसे पहले जो एलिमेंट थे उनको अरेंज किया, यानी उनको एक सिस्टम दिया, एक सिद्धांत दिया, उनका नाम था डोबेराइनर। तो डोबेराइनर के सिद्धांत को हम त्रिक सिद्धांत या लॉ ऑफ ट्रायड्स के नाम से जानते हैं। तो इन्होंने जो हमारे डोबेराइनर थे उन्होंने बताया कि हमारे कोई भी, जैसे हम तीन तत्व लिए, यानी उन्होंने तीन तीन तत्वों को लेकर के ट्रायड्स बनाए। तो और उन्होंने बताया कि जो हमारा पहला तत्व है और जो तीसरा तत्व है, यदि हम दोनों के एटॉमिक वेट को जोड़ दें तो हमें बीच वाले तत्व का एटॉमिक वेट पता चल जाता है। फॉर एग्जांपल हम देखें, या Li है उसका एटॉमिक वेट है वो 7 है और पोटेशियम है उसका एटॉमिक वेट है 39। अगर हम दोनों का आधा कर दें तो हमें लगभग ये हमें इसके अकॉर्डिंग प्राप्त होता है, यानी कुछ ऊपर या कुछ नीचे हो सकता है, लगभग बराबर हुआ, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि एक्यूरेट ही मास आए। इसके अलावा उन्होंने जो हमारे ट्रायड्स बनाए वो अन्य ट्रायड्स देखेंगे, जैसे अभी LiNa का तो आप अभी मैंने बता दिया है, जैसे Li का 7, K का 39, इनको ऐड करेंगे तो हमारा सोडियम का 23 होता है। तो इन दोनों का जोड़ करके आधा करेंगे तो लगभग 23 के ही बराबर आता है। हम आगे देखें, जैसे कैल्शियम है, कैल्शियम का हमारा 40 होता है और बेरियम का 137। इन दोनों को ऐड करके जब उसका हाफ करेंगे तो हमें स्ट्रोंशियम का जो एटॉमिक जो 88 होता है उसके लगभग बराबर होगा। इसी तरह हमारा ये फास्फोरस एंटीमनी, तो हमारा ये ट्रायड्स उन्होंने दिए। लेकिन हम बात करें कि जब उन्होंने इसको एग्जाम्पल को दिया तो उस समय एलिमेंट तो हमें केवल 31 ही पता थे, तो इसलिए ये हमारी जो उन्होंने लॉ दिया, ये नियम दिया, वो पूरी तरह से सक्सेस नहीं हुआ और ये आगे चल कर के ये नियम फेल हो गया। इसके बाद हमारे एक नए साइंटिस्ट हुए, उनका नाम था न्यूलैंड। तो न्यूलैंड ने अपना एक सिद्धांत दिया, तो न्यूलैंड के हम इसको Octave रूल या न्यूलैंड्स का अष्टक नियम कहते हैं। उन्होंने बताया कि जो उन्होंने जो अपना सिद्धांत था, अपना नियम था, वो संगीत के 7 स्वरों के आधार पर दिया। उन्होंने बताया कि संगीत में 7 स्वर सा रे ग म प ध नी सा, तो ये 7 स्वर होते हैं, जिसमें हर आठवां अक्षर पहले स्वर से समानता रखता है। जैसे हम बात करें सा रे ग म प ध नी, यहाँ 7 स्वर होते हैं और पुनः हमारा आठवां अक्षर है वो पहले जैसा होता है। तो ठीक इसी तरह उन्होंने हमारे एलिमेंट थे उनके बारे में बताया कि हर आठवां जो हमारा तत्व होगा, हर आठवां एलिमेंट होगा, वो पहले एलिमेंट से समानता रखेगा। तो देखते हैं इसके एग्जाम्पल में, जैसे हम बात करें ये Li, Be, B, C, N, O, F, यानी lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. उसके बाद हम देखेंगे जो हमारा आठवां एलिमेंट है यानी सोडियम, तो सोडियम के जो प्रॉपर्टी होंगी वो लिथियम के अकॉर्डिंग होंगी। इसी तरह अगला हमारा एलिमेंट क्या है, पोटेशियम, तो इसकी प्रॉपर्टी भी हमारी यानी सोडियम और लिथियम की तरह होंगी। उस समय हमारे अक्रिय गैसें जो कि उनकी डिस्कवरी नहीं हुई थी, तो इसलिए कुछ समय बाद यानी ये नियम था केवल कैल्शियम तक तो सक्सेस रहा, बाद में ये नियम फेल हो गया क्योंकि उस समय हमारी इनर्ट गैसेस थी वो उनकी डिस्कवरी नहीं हुई थी, इसलिए यह सिद्धांत अच्छी तरह से काम नहीं कर पाया और ये फेल हो गया। इसके बाद जो हमारे नेक्स्ट साइंटिस्ट थे उन्होंने, उनका नाम था लोथर मेयर। तो लोथर मेयर ने जो अपना सिद्धांत दिया, उन्होंने एलिमेंट के बारे में जो उन्होंने अपनी टेबल बनाई उसमें उन्होंने तत्वों को उनके एटॉमिक मास और एटॉमिक वॉल्यूम उन दोनों को लेकर और कुछ ग्राफ खींचा। तो ग्राफ के अकॉर्डिंग उन्होंने elements को उन्होंने व्यवस्थित किया और एक टेबल बनाई जिसे क्या कहते हैं, lower maker atomic volume curve. और उस समय ये हमारी जो उन्होंने बनाया वह भी ये फेल हो गया और उन्हें ज़्यादा, क्योंकि उन्होंने इसको बनाया था उस समय केवल 26 एलिमेंट ज्ञात थे, क्योंकि जब उनका ये जो उन्होंने इसको सिद्धांत को दिया, ये नियम बनाया, तो उनका ये नियम समय से प्रकाशित नहीं हो पाया, इसलिए उन्हें ज़्यादा सफलता नहीं मिली, उन्हें अपने इस बनाए गए सिद्धांत का श्रेय नहीं मिल पाया। और वैसे इनके इस एटॉमिक मॉडल को फर्स्ट periodic table भी कहा जाता है, लेकिन इन्हें पूरी तरह से श्रेय नहीं मिल पाया क्योंकि उनका जो प्रकाशन था वो mendeleev के बाद हुआ, इसलिए वो अपने इस सिद्धांत में ज़्यादा ख्याति प्राप्त नहीं कर पाए। इसके बाद देखते हैं जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो periodic table रही वो थी mendeleev की। तो mendeleev की periodic table को अधिकांशतः सभी लोग जानते हैं, उन्होंने सभी ने इसके बारे में सुना है। उन्होंने अपनी जो टेबल को बनाने से पहले पूरी टेबल को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो रो थी उनमें डिवाइड किया। 6 हॉरिजॉन्टल रो थी उन्हें पीरियड कहते हैं और 8 जो लाइनें थी उनको उन्होंने ग्रुप के नाम से डिवाइड किया। तो उन्होंने अपने इस टेबल में जितने भी एलिमेंट थे उनको उनके एटॉमिक मास के क्रम में रखा।
यानी जिस एलिमेंट का एटॉमिक मास सबसे कम होता है उसे सबसे पहले और जिसका सबसे ज़्यादा होता है उसे सबसे बाद में रखा। तो जो हमारा ये सिद्धांत उन्होंने दिया ये उनके एटॉमिक वेट पर डिपेंड करता है, यानी तत्वों के भौतिक गुण और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। लेकिन कुछ समय बाद mendeleev का भी जो लॉ दिया था वो भी फेल हो गया, क्योंकि उनके अनुसार आवर्त सारणी में कहीं कहीं पर परमाणु भार में बहुत सारी अनियमितताएं दिखाई दी। जैसे हम बात करें जैसे निकिल और कोबाल्ट, कोबाल्ट और निकिल में निकिल हमारा बाद में आता है और कोबाल्ट पहले, लेकिन इन दोनों के एटॉमिक वेट की बात करें तो इसका एटॉमिक वेट होता है वो इसके कंपैरिजन में कम होता है। तो अतः ये हमारा सिद्धांत था ये भी फेल हो गया। बाद में कुछ समय बाद हमारे एक साइंटिस्ट हुए, उनको कहते हैं मोजले। तो मोजलो ने हमारे परमाणु क्रमांक का मतलब होता है एटॉमिक नंबर, इसकी डिस्कवरी की, इसकी खोज की और उन्होंने तत्वों को, elements को उन्होंने उनके एटॉमिक नंबर के आधार पर व्यवस्थित किया। उनके अनुसार तत्वों के भौतिक गुण और रासायनिक गुण होते हैं वो एटॉमिक नंबर के परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। उन्होंने अपनी टेबल को 7 क्षैतिज पंक्तियों में हॉरिजॉन्टल रो में विभक्त किया, यानी 7 हॉरिजॉन्टल रो जिन्हें हम पीरियड कहते हैं, और बाकी 18 जो हमारे वर्ग हैं उनमें डिवाइड किया। तो इस तरह से उन्होंने अपनी पूरी टेबल को बनाया, यानी परमाणु क्रमांक के व्यवस्थित क्रम में उन्होंने सारे एलिमेंट को रखा। तो हमारी मोजले की जो आवर्त सारणी है वो परमाणु क्रमांक पर डिपेंड करती है और mendeleev की आवर्त सारणी है वो परमाणु भार पर डिपेंड करती है। बाद में इस टेबल को 4 भागों में एस, पी और डी और एफ में डिवाइड किया, तो जिनके बारे में मैं अपनी वीडियो में अलग अलग एस ग्रुप, पी और डी और एफ चारों ब्लॉक के बारे में मैं अलग अलग वीडियो आपको डाल चुका हूं, तो उनसे आप विस्तृत जानकारी ले सकते हैं। तो periodic table के बारे में इतना ही, तो आपको समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, और मेरे इस चैनल को अच्छे से सभी लोग सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद।